महद यहां यह उलेखनिय है कि सीत युद्ध की समाप्ती वा समाधान एसिया की गटनाओं तथा अपगा निस्तान से सोवियत सेना की वापसी से ही हुआ है अपगा निस्तान में लंबे अर्शे तक चला युद्ध सोवियत संग के अस्तित्व के लिए कश्ट दाई और मुश्किल हो गया इस भयावह युद्ध से सोवियत सेनाओं की वापसी ने अनेक गटनाओं ने जन्म लिया जिनकी पडिनती सीत युद्ध की समाप्ती से हुई तथा जिसमें जर्मनी का एकी करण तथा सोवियत संग का विगटन शामिल है संछेप में सीत युद्ध का और इस तनाओं का एसिया की एकता पर दूर गामी प्रभाव पड़ा एसिया के सभी देश यह चाते थे की छेत्र में सांती बनी रहे चीन और शोवियत संग का सीमा विवाद चीन और वियत नाम का जगड़ा और भारत वचीन का सीमा विवाद उस समय की परिस्थीतियों को असपस्ट करता है इस तरह से पाकिस्टान पूरी तरह से थाईलेंड और हिलिपिन्स के साथ अमरिका के खेमे में चला गया था जापान अपने आर्थिक और व्यापारिक संबंधों के कारण पस्टिम देशों में शामिप्य अस्थापित कर रहा था इस से एसिया की एक ताको एक नया धक्का लगा है क्योंकि एसिया के देश अलग-अलग खेमों में बट गए थे 1960 के दसक में एक नया मोड आया जब सीत युद्ध के समय में आसियान के नाम से एक नय गुट का प्रादुर भाव हुआ इस से दक्षिनी पुर्वी एसिया के देशों में नय आर्थिक और सुरक्षा संबंधी प्रयास किये गई इन देशों में सांस्क्रितिक एक रुपता की वजह से भी एक नय गुट ने जन्म लिया लेकिन यह कहना पठिन होगा कि इन दक्षिनी पुर्वी एसियाई देशों से समुचे एसिया की पाचान या एकता बनाने में सायता मिली है या उससे धक्का लगा है क्योंकि इन देशों ने अपनी नीती बहुत असपस्ट नहीं की और केवल अपने ही गुट के अंदर भुमी पुत्र नीती को जन्म दिया भारत भी अब आसियान का शायोगी सदस्य बनने जा रहा है भारत की पहल से दक्षिन एसियाई शायोग संगठन की अस्थापना संग उनीती सापचासी में की गई जिसके फल्चरो परोशी देशों के आपसी सहयोग के लिए नया भातावरन तैयार हुआ या प्रियास सनय सनय उपयोगी रूप लेता जा रहा है जो एसिया की पहचान बनाने की ओर महत्वपुर्ण कदम है व्यापार निवेश तकनी की ज्यान संचार माध्यमों में बढ़ोतरी ने विश्वगाओं के विचार को भी पैटा किया बढ़ते हुए व्यापार निवेश संचार एवं विज्यान की आधुनिक तकनी कों ने पूरी दुनिया में एक दूसरे पर निड़भर रहने के नए विचारों को जन्म दिया आहरiejила रहने कोलो एकार ने पिंदा प्रावामन आहराल धhalf कोस्ट है कर दो किया आम एक भी रामार인지 सूसरे विज़्फ में पारी होारा थी पाकर आमादा कर दो का पांवाऊ